So hello guys welcome to the Be Sports. चलो बात कर लेते हैं AFC Asian Cup qualifier के बारे में। तो AFC Asian Cup qualifier कुछ ही दिनों के अंदर स्टार्ट हो जाएगा, मतलब एट्थ ऑफ बेसिकली जून को इंडिया का पहला मैच है। टिकट एकदम फ्री है, कोई भी चार्जेस नहीं ले रहे West Bengal government and you know IFA ने डिसाइड किया है कि जो भी सॉल्ट लेक में जितना भी टिकट रिलीज किया जाएगा पचास हज़ार के करीब अभी के लिए तो रखा है। उसके बाद कुछ एक्चुअली ऑन द स्पॉट भी बुकिंग वो लोग रख रहे, पूरा ही ऑनलाइन के लिए पूरा रिलीज वो लोग नहीं कर रहे, जो कि अच्छा कॉल है मैं बोलूंगा, क्योंकि अगर पूरा ही ऑनलाइन हो जाएगा तो लाइक बहुत बहुत ही ज़्यादा एक तो सर्वर्स के ऊपर लोड हो जाएगा एंड पूरा ऑनलाइन कभी होता भी नहीं है। हाँ, टिकट के लिए कोई भी प्राइसेस देने का ज़रूरत नहीं है, तो अगर आप कोलकाता से हो और आसपास हो तो ट्राई करना टिकट का, क्योंकि बहुत बहुत ज़्यादा लोड है। लाइक पचास हज़ार टिकट कुछ भी नहीं है, लाइक मिनटों के अंदर सेल हो जाएगा। एंड ऑनलाइन ऑफलाइन में दोनों का बात कर रहा हूँ, मिनटों के अंदर सेल हो जाएगा, तो बहुत मुश्किल होने वाला है टिकट मिलना। एंड AIFF के कुछ ऑफिशियल्स ने बोला भी था कि यार फ्रेंडली मैच है, फ्रेंडली नहीं मतलब you know इतने लोअर रैंक के मैचेस है, कोई लोग नहीं देखने आएंगे, बट लाइक सबको गलत करते हुए ऑलरेडी टिकट बुकिंग बहुत ज़्यादा तेज़ हो रहा है। लाइक बहुत प्रेशर है, बुक माई शो में भी अवेलेबल है एंड काफ़ी ही ज़्यादा प्रेशर है सर्वर्स के ऊपर। बट लाइक उन सबको अभी you know like वो तो एक सेगमेंट है ही, बट Apuia बाहर हो चुके हैं इस पूरे क्वालिफायर से। Apuia को एक इंजरी मिला है एंड वो नहीं खेल पाएंगे AFC Asian Cup qualifiers, जो कि इंडिया के लिए बहुत बड़ा झटका है, क्योंकि Apuia जैसा टैलेंटेड मिडफील्डर इंडिया में मुझे नहीं लगता कि और दूसरा कोई है करंटली। एंड उनको रिप्लेस करना तो खैर बहुत मुश्किल है। उनका जो प्रेजेंस है टीम में वो बहुत ज़्यादा इंपैक्टफुल होता है, हर बार होता है, कभी-कभी लाइक नज़र में आ जाता है, कभी-कभी वो साइलेंटली ऑफ द बॉल इतना बढ़िया मूवमेंट करते हैं कि ओपोनेंट्स को कंफ्यूज करते हैं, सामने वाले प्लेयर को एक जगह देते हैं, मतलब अपनी टीम के सामने वाले प्लेयर को एक जगह देते हैं, थोड़ा सा ओपन ब्रीदिंग स्पेस देते हैं कि आप थोड़ा सा अपने लिए एक जगह बना के खेल सको। तो Apuia बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीमली टैलेंटेड प्लेयर है एंड उनके जैसा player like you know injury हो जाना इतने सीरियस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होगा इंडिया के लिए उनको रिप्लेस करना। बट एज बिकॉज रैंकिंग कम है, जितने भी ओपोनेंट्स हैं उनका रैंकिंग काफ़ी कम है, तो वहाँ पे तो मेरे हिसाब से लाइक यू नो डेफिनेटली एक एडवांटेज है इंडिया का। बट रिसेंटली जैसा मैंने परफॉर्मेंस देखा है, मतलब हम सबने जैसा परफॉर्मेंस देखा है फ्रेंडली मैचेस में, मैं ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, बस क्वालिफाई हो जाए इतना ही चाहता हूँ मैं। एंड पहला मैच तो खैर कंबोडिया के अगेंस्ट में टिकट्स ऑलमोस्ट सेल हो चुका है, मतलब जब तक ये वीडियो आएगा तब तक मेरे हिसाब से फुल सोल्ड आउट हो जाएगा। तो अगर आप कोलकाता से हो एंड टिकट कोशिश कर रहे हो तो डेफिनेटली कमेंट करके बताना कि आपको टिकट मिला है नहीं। बट हाँ, राहुल भेके भी फिट नहीं है पहले मैच के लिए एंड पहला मैच राहुल भेके भी नहीं खेलेंगे। एंड जो भी हो इस चीज़ के बारे में आप लोग क्या थॉट्स सब करके मुझे जरूर बताना। सेशन है Kerala Blasters FC की तरफ से, तो केरला तो खैर बहुत टाइम से कोशिश कर रहा है कि VP Suhair का साइनिंग वो जैसे तैसे कंप्लीट कर सके, बट एक्चुअली VP Suhair का जो कॉन्ट्रैक्ट था नॉर्थ ईस्ट के साथ वो वन प्लस मतलब ए प्लस वन वाला था And you know North East ने वो प्लस वन जो है वो ट्रिगर कर दिया है एंड एक और साल का कॉन्ट्रैक्ट ऑटोमेटिकली एक्सटेंड हो चुका है VP Suhair का नॉर्थ ईस्ट के साथ। अब नॉर्थ ईस्ट चाहता है VP Suhair के लिए एक अच्छा खासा heavy transfer fee and Kerala एक transfer फ़ी देने के लिए तो रेडी है बट नॉर्थ ईस्ट जितना डिमांड करे उतना ज़्यादा अभी केरला देना नहीं चाहते। एंड अगर उसी प्राइस में नॉर्थ ईस्ट टिक रहे थे तो इस सीजन में तो खैर VP Suhair का साइनिंग केरला कंप्लीट नहीं करेंगे नेक्स्ट सीजन कर लेंगे, क्योंकि VP Suhair खुद केरला में आना चाहते हैं। एंड एक प्लेयर का सामने से इंटरेस्ट है केरला में आने का तो लाइक कोई भी क्लब हो तो वो वेट कर जाएंगे। एंड you know अगर हम लोग बात कर ले VP Suhair के पर्सपेक्टिव से तो वो तो खैर उन्होंने काफ़ी क्लियरली बोल दिया कि वो केरला में जाने में बहुत इंटरेस्टेड है। ऑलरेडी मैनेजमेंट के साथ बात हुआ है। तो प्लेयर और क्लब के बीच में तो अंडरस्टैंडिंग बहुत सही है, लेकिन क्लब और क्लब के बीच में अंडरस्टैंडिंग उतना सही नहीं है। नॉर्थ ईस्ट अभी छोड़ना नहीं चाहते VP Suhair को, जो कि उनका भी सही है। अगर हर एक प्लेयर रिलीज ही हो जाता है तो उनके हाथ में कुछ नहीं बचेगा, उनको फिर से नए प्लेयर्स को डेवलप करना होगा, बिल्ड करना होगा। हम लोगों ने लास्ट सीजन वैसे भी नॉर्थ ईस्ट का परफॉर्मेंस ज़्यादा कुछ खास है नहीं, तो नए प्लेयर्स को ऑलरेडी पिक करना है। वहाँ पे जो एग्जिस्टिंग अच्छे प्लेयर्स है अगर वो भी छोड़ के चले जाते हैं तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगा नॉर्थ ईस्ट के लिए। एंड इसीलिए एक टसल देखने को मिल रहा है हम लोग को दोनों क्लब्स के बीच में, एंड एक अच्छा खासा फाइट ही हम लोग को मिलेगा लाइक VP Suhair के लिए। एंड अगर एक मिडिल ग्राउंड मिलता है तो डेफिनेटली VP Suhair को हम लोग केरला में देख पाएंगे आने वाले सीजन में ही। एंड अगर मिडिल ग्राउंड नहीं मिलता है तो आने वाले सीजन में नहीं तो नेक्स्ट के नेक्स्ट सीजन में देखेंगे। सो जो भी हो देखते हैं कि VP Suhair फाइनली क्या नॉर्थ ईस्ट छोड़ के you know Kerala में जाते हैं नहीं। तो Chennaiyan FC की तरफ से तो Chennaiyan FC ने साइनिंग कंप्लीट कर लिया है Monotosh you know Chakladar का। एंड Monotosh Chakladar एक लेफ्ट बैक पोजीशन के प्लेयर है, इनका एज 24, काफी ही ज्यादा टैलेंटेड एंड काफी ज्यादा बढ़िया प्लेयर है। एंड you know Bengal के कैप्टन भी थे संतोष ट्रॉफी में, तो परफॉर्मेंस वाइज तो बहुत अच्छा था। पता है बंगाल ने संतोष ट्रॉफी नहीं जीता है, बट जिन्होंने भी संतोष ट्रॉफी देखा है, जो कि मेरे हिसाब से एक अच्छा खासा लोगों ने देखा है संतोष ट्रॉफी, उनको पता है कि यार बहुत ही ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस था इनका, बंगाल का, केरला का, दोनों ही टीम के प्लेयर्स ने अपना जान लगा दिया था। हाँ, प्लेइंग क्वालिटी में ये नहीं बोलूंगा कि बहुत टॉप क्लास कुछ था, हाँ पासिंग एक्यूरेसी उतना सही नहीं था, बट जो जो एक होता है ना कि गेम में अपने आप को पूरा दे देना, वो वाला काम तो था यार इनके अंदर। एंड बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीमली टैलेंटेड प्लेयर है। एंड Chennaiyan FC ने इनका साइनिंग कंप्लीट किया, तो काफ़ी बढ़िया साइनिंग, धीरे धीरे Chennaiyan FC भी बिल्डअप कर रहा है। एंड जो भी हो उम्मीद करते हैं कि इनका परफॉर्मेंस Chennaiyan FC का ओके अच्छा हो। सेक्शन ATK Mohun Bagan की तरफ से तो ATK Mohun Bagan ने इंटरेस्ट दिखाया Vinit Rai के ऊपर। अब Vinit Rai एक 24 year old central defensive midfield position के प्लेयर है। एंड ये अभी का बात नहीं है, ये लास्ट सीजन में भी था कि यार Vinit Rai का साइनिंग कंप्लीट करें, क्योंकि दीपक टंगरी अच्छे डिफेंसिव मिडफील्डर है, बट वही टेम्परमेंट का थोड़ा सा प्रॉब्लम है। लेनी रॉड्रिगस का एज एक थोड़ा सा फैक्टर है, तो ATK Mohun Bagan फ्यूचर का भी पूरा बिल्डअप करना चाहते हैं एंड प्रेजेंट भी सिक्योर करना चाहते हैं। तो प्लानिंग सही है ATK Mohun Bagan का। प्लानिंग क्या ATK Mohun Bagan का अगर हम लोग प्लानिंग देख ले तो हर साल सही ही रहता है, क्योंकि यार इतना बड़ा बजट है, कोचेस भी अच्छे खासे। देखिए हबास हम लोग बोल सकते हैं कि यार लास्ट सीजन में उससे उतना अच्छा परफॉर्मेंस था नहीं उनका, बट फिर भी यार Habas is a top class coach, इसको लेकर खैर कोई डाउट नहीं है एंड होना भी नहीं चाहिए। लाइक लास्ट सीजन मैंने भी बोला था कि यार हबास का रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा चल नहीं रहा है, बट इसका मतलब ये नहीं कि वो कोच खराब है, आ, जो कि लाइक मैंने बहुतों को बोलते हुए सुना है कि यार हबास अच्छे कोच नहीं है, जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। हबास अच्छे कोच है एंड उनका प्लेइंग स्टाइल या फिर स्ट्रेटेजी अलग हो सकता है, बट उन्होंने उस स्ट्रेटेजी से रिजल्ट दिया है एंड अगर उस स्ट्रेटेजी से रिजल्ट आता है तो कोई दिक्कत वाला बात नहीं है, आप कोई भी स्ट्रेटेजी यूज़ कर लो, रिजल्ट से मैटर करता है। वो तो लास्ट सीजन में अगर हम लोग उड़ीसा का ही बात कर ले तो उड़ीसा भी अटैकिंग Football खेल रहे थे, बट रिजल्ट नहीं मिला उड़ीसा को क्योंकि प्रॉपर टैक्टिक्स नहीं था उनके पास। जहाँ पे हबास के पास एक लाइक ठीक ठाक टैक्टिक्स तो रहता ही था हमेशा कि टीम को जैसे तैसे मैनेज कर ले। अब एक कोच का थोड़ा सा अपर हाई आता है, लोअर हाई आता है, वो कोई दिक्कत नहीं है। एंड Vinit Rai का साइनिंग मेरे हिसाब से बहुत अच्छा साइनिंग होगी टीम मोहन बगान के लिए। एंड मुंबई Vinit Rai को रखना नहीं चाहती है, मैं पहले ही क्लियर करके आपको बता देता हूँ। तो मुंबई एक्चुअली Vinit Rai को छोड़ ही देना चाहते, वैसे भी लोन डील था तो वहाँ पे ज़्यादा कुछ दिक्कत है नहीं। एंड उड़ीसा भी मेरे हिसाब से you know Vinit Rai को सेल कर देंगे, उसमें भी ज़्यादा कुछ वो सोचेंगे नहीं। एंड जो भी हो देखते कि you know Vinit Rai क्या फाइनल ATK Mohun Bagan में आते नहीं। सेशन Naorem Roshan Singh की तरफ से, तो Naorem Roshan Singh के ऊपर चार आईएसएल के क्लब्स ने इंटरेस्ट दिखाया है। बेसिकली तीन आईएसएल के क्लब से इंटरेस्ट दिखाया है एंड बेंगलुरु उनको रिटेन करना चाहते हैं, पहले क्लियर करके बता देता हूँ। तो Naorem Roshan Singh एक लेफ्ट बैक पोजीशन के प्लेयर है, इनका एज है 23। लास्ट सीजन इन्होंने लाइक नेक्स्ट लेवल कमाल का गेम खेला था एंड बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीमली अच्छा परफॉर्मेंस था। लाइक इंडियन सर्किट में इतना अच्छा कॉल फ्री किक एंड जिस स्किल के साथ एंड लाइक you know जो एबिलिटी है इनके पास वो बहुत ही कम प्लेयर्स के पास होता है इंडिया में, तो बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड प्लेयर है Naorem Roshan Singh एंड इनके ऊपर तीन तीन आईएसएल के क्लब से इंटरेस्ट दिखाया है। बेंगलोर को मैं यहाँ पे नहीं पकड़ रहा हूँ क्योंकि बेंगलोर तो खैर उनका करंट क्लब ही है, तो बेंगलोर तो चाहते हैं उनका कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड कर लेना, बट बेंगलोर को छोड़ के ATK Mohun Bagan, Mumbai city FC and FC Goa ने तक इंटरेस्ट दिखाया Naorem Roshan Singh के ऊपर। एंड you know वो लोग कोशिश कर रहे हैं कि Naorem Roshan Singh का वो साइनिंग कंप्लीट कर सके क्योंकि उनको पता है कि यार बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड प्लेयर है, अगर इनका साइनिंग वो कंप्लीट कर लेते हैं तो फ्यूचर भी काफ़ी ज़्यादा सेटल हो जाएगा एंड एक अच्छा खासा like you know long long term के बारे में वो प्लानिंग कर सकते हैं। बट Naorem Roshan Singh के लिए उनको एक ट्रांसफर फी देना होगा किसी भी क्लब को क्योंकि उनका कॉन्ट्रैक्ट 2023 तक है एंड you know इसीलिए लाइक इसीलिए बैंगलोर पूरा कोशिश करे कि जल्द से जल्द कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड कर ले क्योंकि अगर इस साल नहीं हुआ तो नेक्स्ट सीजन वो फ्री एजेंट बन जाएंगे, तब बहुत ज़्यादा प्रेशर आ जाएगा एंड उतना प्रेशर you know वो लेना नहीं चाहते, इतना ज़्यादा टैलेंटेड प्लेयर को लेकर इतना बड़ा रिस्क वो नहीं लेंगे। सो, बहुत ही ज़्यादा एक टफ फाइट हम लोग को देखने को मिलेगा। गोवा ने भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाया क्योंकि ठीक है मुझे पता है कि गोवा के पास ऑलरेडी फुल बैक है, बट अगर एक अच्छा ऑप्शन उनको मिल रहा है तो मेरे हिसाब से गोवा को भी जाना चाहिए। ATK Mohun Bagan and like ATK Mohun Bagan को तो चाहिए भी लेफ्ट बैक एंड मुंबई को भी एक अच्छा लेफ्ट बैक चाहिए, तो दोनों का ही प्लानिंग बहुत सही है, मतलब तीनों ही टीम का प्लानिंग बहुत ही सही है। एंड मैंगलोर भी पूरा अपना जान लगा रहा है कि यार जैसे तैसे यार कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड कर ले Naorem Roshan Singh, क्योंकि लास्ट सीजन अगर हम लोग देख ले तो उनका परफॉर्मेंस नेक्स्ट लेवल था, उन्होंने जिस हम सबको इंप्रेस किया था, इतना कमाल का परफॉर्मेंस था उनका।
एंड जो भी हो, देखते कि क्या finally you know Naorem Roshan Singh you know Bengaluru FC छोड़ के दूसरे क्लब में जाते नहीं। सेक्शन यूएफए नेशंस लीग की तरफ से तो यूएफए नेशंस लीग में कल मैच था Italy वर्सेस Germany एंड ये मैच ड्रॉ में एंड हुआ है वन वन। काफ़ी बढ़िया गेम था Italy की तरफ से, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतना ज़्यादा बढ़िया मैच होगा। एंड पहले 70 मिनट में पेलेग्री ने गोल किया, उसके बाद 73 मिनट में जोसु किमिच ने गोल करके मैच को इक्वल जगह में खड़ा कर दिया था। बट हाँ, कल Germany का परफॉर्मेंस काफ़ी ही ज़्यादा बढ़िया था। Italy ने भी काफ़ी अच्छा गेम खेला, मतलब पता है थोड़ा सा एक you know थोड़ा सा बैक साइड में रहेंगे Italy, वो काफ़ी कॉमन सा बात था क्योंकि you know एक तो रिसेंट परफॉर्मेंस इतना ख़राब है एंड you know मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट में नहीं कर रहा था, बट फिर भी Italy ने काफ़ी बढ़िया गेम खेला। एक और जो कल रिकॉर्ड बनाए कि आफ्टर सिक्सटी ईयर्स हंगरी ने you know England को, इंग्लैंड वर्सेस हंगरी कल मैच था एंड आफ्टर सिक्सटी ईयर्स मतलब लास्ट टाइम 1962 में हंगरी ने इंग्लैंड को हराया था एंड उसके बाद जाके कल हंगरी ने इंग्लैंड को वन ज़ीरो से हराया था, जो कि काफ़ी ही ज़्यादा बड़ा बात है। एंड ऐसा नहीं कि इंग्लैंड का कोई छोटा मोटा टीम खेल रहा था, इंग्लैंड का भी ऑलमोस्ट मेन टीम खेल रहा था क्योंकि like Harry Kane, Bowen, Mason Mount, Declan Rice, Jude Bellingham, you know Trent Alexander Arnold, Kyle Walker, Cody, उसके बाद हैरी मैगवायर थे and you know Pickford. So काफ़ी ज़्यादा बड़े बड़े प्लेयर्स ही खेल रहे थे, तो ऐसा नहीं कि वो छोटा मोटा टीम है। एंड रिसेंट टाइम में specially after like you know European championship उनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा था। लाइक you know euro में तो उन्होंने बहुत बढ़िया गेम खेला ही है, बट उसके बाद से भी उनका परफॉर्मेंस कंसिस्टेंटली बहुत ही बढ़िया रहा है। बट हाँ, अगर हम लोग Germany Italy का मैच का बात कर ले तो वहाँ पे मैच बहुत ही अच्छा हुआ है। Germany ने डोमिनेट तो किया, बट वो थोड़ा सा पेनिट्रेशन में Germany का थोड़ा सा प्रॉब्लम है रिसेंट टाइम में, गोल स्कोर नहीं कर पा रहे वो लोग, आ, जो कि लाइक मेरे हिसाब से हांस फ्लिक थोड़ा सा अभी सॉल्व कर लेंगे। बड़े टीम्स के अगेंस्ट में, छोटी टीम्स के अगेंस्ट में तो उन्होंने बहुत गोल किया है, बट बिग टीम्स के अगेंस्ट में थोड़ा सा वो चोक कर रहे हैं। सो उस चीज़ को थोड़ा सा सॉल्व करना होगा एंड देखते हैं कि आने वाले मैचेस में दोनों टीम्स का परफॉर्मेंस कैसा रहता है। सेक्शन है PSG की तरफ से, तो PSG ने इंटरेस्ट दिखाया जोजे मोरिनो के ऊपर, जो कि मैं बहुत ज़्यादा डाउट करता हूँ। ये खैर फ्रेंच मीडिया नहीं कवर किया है एंड मुझे नहीं लगता कि जोजे मोरिनो PSG जैसे क्लब्स में आएंगे। एंड अगर वो आते तो दो कंडीशन होगा, पहला तो यार उनको पूरा छूट देना होगा एंड अगर लाइक you know PSG उनको पूरा छूट नहीं देते तो मेरे हिसाब से एक महीने के अंदर वो खुद ही रिजाइन कर देंगे। तो लाइक जोजे मोरिनो उस लेवल के कोच है कि उनको पूरा फ्रीडम चाहिए, वरना वो काम नहीं करेंगे क्लब में। सो, उनका ये एक लाइक आप बोल सकते हो रूल है कि वो कोच है जैसे भी परफॉर्मेंस हो, अगर उनको पूरा फ्रीडम नहीं मिलता, उनको जो सही लगता है उस हिसाब से अगर मैनेजमेंट काम नहीं करेगा तो वो छोड़ देंगे। एंड मैं ऐसा नहीं बोलूँगा कि लाइक वो बात नहीं सुनते, बात तो डेफिनेटली सुनते, बट लाइक you know उनको पता है कि यार ये लेवल मेरा है, ये काम मेरा है, कोई दूसरा इसमें इंटरफेयर ना करे, तो वो पसंद नहीं करते कि यार उनके काम में कोई दूसरा बंदा या फिर लाइक मान लो PSG के ओनर ने कुछ बोल दिया तो वो बिल्कुल भी पसंद नहीं करते कि यार जो उनका काम है उसमें कोई ऐसा बंदा कोई बोल रहा है जिनको पता ही नहीं है। मतलब of course like you know आप जोजे मोरिनो के साथ आप किसी का भी कंपेयर नहीं कर सकते हो वैसे लाइक you know कि ये जोजे मोरिनो से ज़्यादा जानता है कोचिंग के बारे में, स्पेशली अगर कोई non coaching you know इंसान उनके साथ अगर you know discussion कर रहा है या फिर उनको कोई सजेशन दे रहा है तो मतलब सजेशन तो ठीक है बट वो वैसे ऑर्डर्स मतलब उतना ज़्यादा मानना पसंद नहीं करते जो उनका एरिया है। तो वो थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा PSG में अगर वो जाते हैं तो एंड प्लेयर्स को डेफिनेटली वो डोमिनेट नहीं करने देंगे। लाइक like, वो डोमिनेट करेंगे प्लेयर्स के ऊपर क्योंकि उनका एक तर पर्सनैलिटी वैसा है। एंड uh, मेरे हिसाब से Jose Mourinho like as a coach उनको पता है कि टीम को कैसे मैनेज करना होता है। लाइक रोमा को खड़ा कर दिया यूएफा जो भी वो कॉन्फ्रेंस लीग जीता मुझे पता है कॉन्फ्रेंस लीग बहुत नया है। बट कॉन्फ्रेंस लीग जीता तो यार रोमा ने बहुत सालों बाद कुछ बड़ा कप जीता है। एंड you know Mourinho ने लिटरली रोमा को बहुत अच्छे तरीके से शेप अप किया है। रोमा का परफॉर्मेंस बिल्कुल भी अच्छा नहीं था मोरिनो के आने से पहले। एंड वहाँ से लाइक रोमा को फिर से अपने you know अच्छे जगह में खड़ा किया है। सो कोच तो बहुत अच्छे है, अगर PSG में आते तो इतना एक तो रिसोर्सेज उनको काफ़ी ज़्यादा मिलेगा। वो भी एक एक नेगेटिव हो सकता है क्योंकि रिसोर्सेज के साथ हम लोगों ने देखा है कि जब मोरिनो को बहुत बजट मिलता है तो उनका परफॉर्मेंस ज़्यादा कुछ खास रहता नहीं है। वहाँ पे जहाँ पे उनको ज़्यादा कम बजट मिलता है लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ यंग प्लेयर्स के साथ वो कुछ ऐसा करके दिखा देंगे जो वो लाइक तीन सौ चार सौ मिलियन के बजट के साथ नहीं कर पाएँगे। तो वो भी एक काफ़ी बड़ा फैक्टर है। अब देखते हैं कि क्या finally you know Jose Mourinho PSG में जाते नहीं।